नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Back To School पर। वैसे दोस्तों स्वागत आप लोगों को करना है क्योंकि Back To School पर नया मैं हूँ। अपने बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, मेरा नाम योगेश है। मैंने C TET, U P TET दोनों क्वालिफाई किया हुआ है। इसके अलावा टीचिंग मेरा प्रोफेशन है और विप्लव सर ने मुझे मौका दिया है कि Back To School पर आपको पढ़ाऊं। अब आज की इस वीडियो में हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करेंगे ईवीएस का। इसके अलावा आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि मैं आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाऊं, है ना। ईवीएस पढ़ाऊं, मैथ्स पेडागोजी पढ़ाऊं, हिंदी पेडागोजी पढ़ाऊं, ईवीएस कंटेंट पढ़ाऊं, आप बता सकते हैं कि मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाऊं। इसके अलावा आज हम ईवीएस के बारे में चर्चा करेंगे और ईवीएस के कंटेंट और ईवीएस की पेडागोजी पर चर्चा करेंगे कि देखेंगे कि कितना ईवीएस का कंटेंट है और कितनी पेडागोजी है। मैं आपको Back To School पर जो भी कोर्स कराऊंगा, एग्जाम से पहले पहले मैं आपका पूरा कोर्स कवर, कवर, कवर कर दूंगा। इसके अलावा मैं आपकी प्रीवियस पेपर्स की प्रैक्टिस भी करा दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपको इस वीडियो को लाइक करना है, नीचे कमेंट्स करना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको क्या पढ़ना है वो भी कमेंट करना है। चलिए ईवीएस के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। आपको पता है कि ईवीएस का कंटेंट आता है 15 मार्क्स का और ईवीएस की पेडागोजी आती है 15 मार्क्स की। ये आपको सीटेट एग्जाम में पूछा जाता है। और यहाँ पर ईवीएस के कंटेंट की अगर बात करें तो 8 से 9 कुछ बड़े-बड़े टॉपिक्स हैं जिनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे ईवीएस के कंटेंट में पहला ही टॉपिक है परिवार एवं मित्र। अब ये जो टॉपिक है लगभग एक दिन में कवर हो जाता है। परिवार, परिवार की विशेषताएं, परिवार का किस तरह से वर्गीकरण होता है, परिवार का क्या महत्व है हमारी लाइफ में। ऐसे ही मित्र है, मित्र का भी वर्गीकरण किया जाता है, मित्रता क्या है। और मित्रता में हम वो पढ़ते हैं जैसे उपयोगिता की मित्रता होती है एक तरह की, जिसमें क्या है लोगों का उपयोग करने के लिए केवल मित्रता की जाती है। एक आनंद की मित्रता होती है, केवल आनंद के लिए लोगों से मित्रता की जाती है। एक अच्छी मित्रता होती है। तो उन्हीं सब चीज़ों को हम परिवार एवं मित्र में पढ़ते हैं। दूसरे कंटेंट की अगर बात करें तो जंतु एवं पौधे। जंतु एवं पौधे कोई छोटा टॉपिक नहीं है, काफी बड़ा है। जैसे हम पौधे के बारे में चर्चा करेंगे तो पौधों के प्रकारों के बारे में चर्चा करेंगे, पौधों के जितने भी पार्ट्स हैं उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे पत्तियों के बारे में पढ़ेंगे, जड़ के बारे में पढ़ेंगे, तने के बारे में पढ़ेंगे, है ना। इन सभी चीजों के बारे में हम पढ़ते हैं, उसके फूल के बारे में पढ़ेंगे, तो ये होता है, है ना। और पौधों में भी आपको पता है सीटेट एग्जाम में विशेष प्रकार के कुछ पौधे होते हैं, उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे आपको पता है बरगद, जैसे बरगद से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नीम का वृक्ष, नीम के वृक्ष से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा रेगिस्तानी ओक आपने सुना होगा, रेगिस्तानी ओक से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक घटपर्णी जिसको आप नेपेथिन्स कहते हैं, घटपर्णी पौधा है ना, जो कीड़े मकोड़ों का शिकार करता है, उसके बारे में भी हम पढ़ते हैं। एक खेजड़ी वृक्ष होता है, उसके बारे में भी हम पढ़ते हैं। तो पौधों में बहुत सारी चीजें हैं जिनके बारे में हम पढ़ते हैं।
है ना। अब यहाँ पर जंतुओं की बात करें तो जंतु किस किस तरह के जंतु पाए जाते हैं, किस स्थान पर कौन से जंतु पाए जाते हैं, जंतुओं के कौन कौन से प्रकार हैं, इनका वर्गीकरण हम पढ़ते हैं कि हड्डियों के आधार पर है, पोषण के आधार पर है, कोशिका के आधार पर है, एक कोशिकीय है या फिर बहुकोशिकीय है, वो सारी चीज़ें हम जंतुओं में पढ़ते हैं। तो कोई छोटा टॉपिक नहीं है, जंतु एवं पौधे बहुत बड़ा टॉपिक है, है ना। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आपने जंतुओं में ये भी सुनी होंगी जो सीटेट परीक्षा में पूछी जाती हैं कि कुछ जंतु हैं वो, जैसे मेंढक है वो किस चीज़ से सांस लेता है, तो फेफड़े त्वचा से सांस लेता है, मछलियाँ किससे सांस लेती हैं। तो कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स भी हैं जो आपको जंतुओं में पूछे जाते हैं, तो उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। आगे है भोजन एवं पोषण। अब भोजन एवं पोषण कोई छोटा टॉपिक नहीं है, भोजन एवं पोषण अपने आप में बड़ा टॉपिक है। इसमें हम भोजन के बारे में पढ़ते हैं और खाद्य पदार्थों के बारे में पढ़ते हैं, उनके अवयवों के बारे में पढ़ते हैं, और भोजन में हम विटामिन्स के बारे में पढ़ते हैं, विटामिन ए, विटामिन बी, इनकी कमी से होने वाले रोगों के बारे में पढ़ते हैं, है ना। तो बहुत सारी चीज़ हैं, विटामिन्स के कौन कौन से स्रोत होते हैं वो हम सारी चीज़ें पोषण में पढ़ते हैं। इसके अलावा भोजन का संरक्षण कैसे किया जाता है, सी टेट में ये भी प्रश्न आता है कि जैसे अचार डाल के आम का वो ऐसे करके उसको प्रिजर्व किया जाता है, तो वो सारी चीज़ें इस तरह की सी टेट में ज़्यादा पूछी जाती हैं, है ना। तो ये आपका मैं सी टेट के लिहाज से आपको ईवीएस का कंटेंट और पेडागॉजी बता देता हूँ। इसके अलावा आप नीचे कमेंट्स करके बताएंगे कि आपको किस एग्जाम के लिए ईवीएस पढ़नी है, है ना। और बहुत सारी चीज़ें हैं, रोग हैं, स्वास्थ्य हैं कि कौन सी उससे कौन सी बीमारियां हैं, बहुत सारी बीमारियां हैं, है ना। तो कुछ वायरस से होने वाली बीमारियां हैं, कुछ बैक्टीरिया से होने वाली हैं, कुछ कवकों से होने वाली हैं, है ना। तो वो सारी चीज़ों के बारे में हम पढ़ते हैं। चलिए और आगे देखें तो जल के बारे में हम पढ़ते हैं। जल का भी, जल का वर्गीकरण है कि पृथ्वी पर कितना जल पाया जाता है, जल का संरक्षण कैसे किया जाता है, दूषित जल से कौन कौन से रोग हो जाते हैं, है ना। नदियों में कितने प्रतिशत पानी है, समुद्र में कितने प्रतिशत पानी है, वो सारी चीज़ें हम जल वाले चैप्टर में पढ़ते हैं। आश्रय की अगर बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आश्रय से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें हम आश्रय में जगह जगह के बारे में पढ़ते हैं कि किस राज्य में किस तरह के आश्रय होते हैं। मानवों के आश्रयों के बारे में पढ़ते हैं, जंतुओं के आश्रयों के बारे में पढ़ते हैं, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं। और मानव, जंतु, जानवरों के बारे में के अलावा पक्षियों के बारे में भी पढ़ते हैं, है ना। तो जैसे पक्षियों में बहुत सारी जो बर्ड्स होती हैं उनके बारे में पढ़ते हैं कि किस किस तरह के पक्षियों के घोंसले होते हैं। इसमें हम दर्जिन चिड़िया वगैरह के बारे में आपने सुना होगा, जो यहाँ पर एनसीईआरटी का कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि जड़ी दर्जिन चिड़िया किस तरह का घोंसला बनाती है, कोयल के बारे में। तो आश्रय की अगर बात करें तो जानवरों के बारे में पढ़ते हैं, पक्षियों के आश्रय के बारे में, और जो इंसान है, मनुष्य है, उसके आश्रय के बारे में भी हम इसमें पढ़ते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यातायात की अगर बात करें, ट्रांसपोर्टेशन, तो अपने आप में बड़ा बड़ा है। इसमें हम सड़क परिवहन के बारे में पढ़ते हैं, जल परिवहन के बारे में पढ़ते हैं, वायु परिवहन के बारे में पढ़ते हैं, है ना? नेशनल हाईवेज होते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं, वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना? और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम इसमें पढ़ते हैं। हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, जैसे हमारे आसपास जो चीज़ें हैं, अपने घर में जो चीज़ें बनी हैं बहुत सारे धातुओं से बनी होती हैं, तो इस चैप्टर में बेसिकली हम धातुओं के बारे में पढ़ते हैं, है ना? तो जो चीज़ हमारे आसपास पाई जाती हैं उनकी संरचना के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं। आगे है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, है ना? तो पर्यावरण के बारे में पढ़ते हैं, कोई पर्यावरण की जो परतें हैं उसके बारे में पढ़ते हैं, बहुत सारे टॉपिक हैं पारिस्थितिकी के बारे में पढ़ते हैं। तो ईवीएस का ये कंटेंट है, है ना, जहाँ से आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं और काफ़ी बड़ा है, लगभग एक महीने में आपका ये कोर्स है, एक महीने से कम में भी कोर्स आपका कंप्लीट हो जाता है बीस से पच्चीस दिनों में। और यहाँ पर फिर पेडागोजी इसकी रह जाती है। इसकी पेडागोजी की अगर बात करें तो पहला चैप्टर आता है पर्यावरणीय अध्ययन। पहले पर्यावरण के बारे में जानते हैं कि पर्यावरण एक्चुअली में है क्या, वो थोड़ा सा पर्यावरण के बारे में हम पर्यावरणीय अध्ययन में पढ़ते हैं। अधिगम के सिद्धांत जो आप बाल विकास में पढ़ते हैं इसमें थोड़ा सा अलग है, लगभग वही सिद्धांत हैं। विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में उनके क्षेत्र पढ़ते हैं। बेसिकली यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि एक टॉपिक दे देगा कि भूगोल है आपका, किस में आएगा, विज्ञान में आएगा, सामाजिक विज्ञान में आएगा, तो इस तरह से छोटे छोटे टॉपिक इसमें पूछे जाते हैं। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के तरीके, ये जो पेडागोजी का चैप्टर है ये आपको हर पेडागोजी में मिल जाएगा, चाहे वो हिंदी की हो, चाहे मैथ्स की हो, चाहे वो ईवीएस की हो। उसमें ये आपको यही होगा कि जैसे ईवीएस की है तो ईवीएस पढ़ाने शिक्षण के तरीके कौन कौन से होते हैं, मैथ्स की है तो गणित शिक्षण के कौन कौन से तरीके होते हैं, वो सारी चीज़ें हैं। गतिविधियाँ एवं प्रयोगात्मक कार्य, कौन कौन सी गतिविधियाँ कक्षा में करानी है, कौन कौन से प्रयोगात्मक कार्य कक्षा में कराने हैं, वो सारी चीज़ें पढ़ते हैं। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन चैप्टर सेम है लगभग हर एक उसमें, हर एक सब्जेक्ट में सेम है, तो वो भी हम पढ़ते हैं। शिक्षण अधिगम सामग्री, अब देखो चाहे ईवीएस हो, हिंदी हो, मैथ्स पेडागोजी हो, सभी में क्या है अलग अलग टीएलएम होते हैं, हर एक सब्जेक्ट के अलग अलग टीएम हो, टीएलएम होते हैं और टीएलएम वाला चैप्टर हम हर एक पेडागोजी में पढ़ते हैं, तो वो भी हम इसमें आगे पढ़ेंगे। आगे है पर्यावरण अध्ययन की शिक्षण समस्याएं। अब ये भी चैप्टर हर पेडागोजी में पूछा जाता है कि गणित शिक्षण की क्या समस्याएं हैं, हिंदी शिक्षण की क्या समस्याएं हैं, भाषा शिक्षण की क्या समस्याएं हैं, ऐसे ही पर्यावरण अध्ययन शिक्षण की क्या समस्याएं हैं, तो ये भी पेडागोजिकल चैप्टर आपको हर एक उसमें मिलेगा। तो दोस्तों ये ईवीएस का कंटेंट और सिलेबस है, ईवीएस का सिलेबस है बेसिकली। आपने देखा कि जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं। आपको वीडियो के नीचे कमेंट्स करके मुझे बताना है कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, आपको क्या पढ़ना है, ईवीएस कंटेंट पहले पढ़ना है, ईवीएस की पेडागोजी पहले पढ़नी है, वो सारी चीज़ें आपको बतानी है। ये केवल एक इंट्रोडक्शन क्लास थी आपके लिए और जो सर हैं वो नीचे कमेंट्स आपके बढ़ेंगे कि आपको क्लास कैसी लगी, आपको मेरा पढ़ाना कैसा लगा, तो वो सारी चीज़ें लाइक के माध्यम से, कमेंट्स के माध्यम से आपको ज़रूर बताना है। अगर आपको कुछ पसंद ना आए तो वीडियो के नीचे वो भी बताना है कि आपको क्लास अच्छी लगी है या फिर नहीं लगी है, है ना। तो वो सारी चीज़ें भी आपको बतानी है। आज के लिए इतना ही करते हैं। ये केवल एक इंट्रोडक्शन क्लास थी, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट्स जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करना। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।